दोस्तों, आज हम एक सिंड्रोम के बारे में चर्चा कर रहे हैं। देखिए, आप लोगों ने कई बार सुना होगा, बहुत सारे नाम सुने होंगे। एक तो डिजीज़, आप सभी लोग जानते हैं कि रोग के लिए प्रयुक्त होता है। एक होता है डिसऑर्डर, कई बार डिसऑर्डर भी लिखा रहता है। इसका मतलब क्या होता है? ऑर्डर और डिस, जो चीज़ ऑर्डर में नहीं है, प्रॉपर नहीं है, उसको डिसऑर्डर कहते हैं। और एक शब्द होता है सिंड्रोम। बहुत जगह बहुत सारे ऐसी चीज़ें होती हैं, जैसे गिलबर्ट सिंड्रोम हम कहते हैं। तो सिंड्रोम का मतलब क्या होता है? एक ऐसी बीमारी जिसमें बहुत सारे लक्षणों का एक वो समूह होता है जिनको हम एक्चुअली एक पर्टिकुलर डिजीज़ के रूप में कैटेगराइज नहीं कर सकते, लेकिन वो ग्रुप ऑफ सिम्टम होने के कारण से वो जिस व्यक्ति ने उन लक्षणों की पहले खोज की होगी उनके नाम पे या उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के नाम पे इसकी चर्चा की जाती है। तो यहीं पे एक ऐसा ही सिंड्रोम है जिसको हम Stokes Adams Syndrome कहते हैं या S A syndrome कहते हैं, Stokes Adams syndrome. पिछले वीडियो में मैंने चक्कर आने संबंधित कुछ कारणों की चर्चा की थी। एक और भी बहुत उसी से संबंधित उस एक कारण है जिसमें कई बार क्या होता है कि बहुत सारे लोग अचानक से उनको बहुत तेज़ी से चक्कर आता है या कुछ आंखों के आगे अंधेरा आता है और वो सडन अनकॉन्शियस हो जाते हैं, उनकी चेतना जो है वो नष्ट हो जाती है। यदि कोई व्यक्ति खड़ा है तो वो खड़ा सडन से नीचे गिर पड़ता है, अचानक से गिर पड़ता है और थोड़ी देर बाद उसको स्वतः ही या तो कॉन्शियस आ जाती है या कई बार ये कंडीशन थोड़ी सी और भी डेंजरस हो जाती है यदि इसके साथ कोई चीज़ एसोसिएटेड है। तो ऐसा ही इसका एक कारण है, उसको हम Stokes Adams Syndrome कहते हैं। Stokes Adams Syndrome का जो बेसिकली कारण है वो ये है कि जो मानव शरीर में हार्ट है या हृदय है उसके चार भाग होते हैं। दो चैम्बर एट्रियम होते हैं, राइट और लेफ्ट एट्रियम, और दो नीचे वेंट्रिकल होते हैं, राइट और लेफ्ट। तो राइट साइड वाला जो है बेसिकली राइट एट्रियम में पूरी बॉडी से ब्लड आता है, वो राइट वेंट्रिकल को भेजता है जो कि लंग में ले जाता है ब्लड को साफ करने के लिए, और लंग से वापस वो लेफ्ट एट्रियम में आता है और फाइनली जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है वो पूरी बॉडी में ब्लड को पंप करता है। तो उस दृष्टि से यदि देखा जाए तो लेफ्ट वेंट्रिकल जो है वो एक बहुत महत्वपूर्ण ऑर्गन है जो शरीर में ब्लड को भली भांति पंप करता है ताकि हमारे शरीर, पूरे शरीर में जा करके और वो जो ब्लड है वो कोशिकाओं तक पहुंच जाए ताकि बॉडी को प्रॉपर न्यूट्रिशन मिलता रहे, ऑक्सीजन की सप्लाई होती रहे और अन्य न्यूट्रिएंट्स मिलते रहें, क्योंकि ब्लड ही एक माध्यम है ट्रांसपोर्टेशन का।
यहाँ पे जो तीन ऑर्गन हैं वो बहुत प्रोन होते हैं। सबसे पहले तो एक ब्रेन की बात होती है। ब्रेन में यदि थोड़ी सी भी ब्लड सप्लाई कम होती है तो तुरंत से व्यक्ति जो है वो अनकॉन्शियस हो जाता है, उसका काम बाधित हो जाता है। ठीक उसी प्रकार से किडनी भी एक ब्लड सब ब्लड को प्यूरिफाई करता है, तो वहाँ भी ब्लड की सप्लाई यदि कम है तो समस्याएं उत्पन्न होंगी, और ऐसे ही हार्ट की। तो ये तीन टारगेट ऑर्गन्स बेसिकली होते हैं। और बॉडी में कुछ इस प्रकार की मैकेनिज्म है कि यदि ब्लड का लॉस भी हो जाए किसी कारण से तो वो हार्ट जो है बहुत तेज़ी से पंप करने लग जाता है और किसी न किसी अवस्था में ब्रेन, हार्ट और किडनी का जो सर्कुलेशन है वो मेंटेन्ड रहता है। Stokes Adams Adams syndrome में बेसिकली क्या होता है कि यहाँ पर जो मायोकार्डियम होती है, मायोकार्डियम मतलब होता है हार्ट की मसल्स, तो हार्ट की मसल की जो पंपिंग कैपेसिटी है वो किन्हीं कारणों से कम हो जाती है। तो एक कारण तो ये होता है कि यदि वहाँ पे किसी प्रकार से जो है ब्लड की सप्लाई खुद कम हो जाए, जैसे कि जो एमआई होता है, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन, जिसको हम हार्ट अटैक कहते हैं, तो वो कंडीशन होती है। और दूसरी एक कंडीशन होती है कि हार्ट का अपना एक conduction system है, मतलब जो चीज़ हार्ट को पंप कराती है वो एक पूरा सिस्टम है जो कि चलता है, ऐसे नोड से चलता है। उसमें एक पूरा नर्व मैकेनिज्म होती है। सबसे पहले एक ऐसे नोड होती है, वहाँ से इम्पल्स जनरेट होती है, इलेक्ट्रिक इम्पल्स जनरेट होती है, वो फिर आगे एवी नोड तक आती है, फिर वो आगे कुछ फाइबर्स होते हैं, राइट फाइबर और लेफ्ट फाइबर। तो यहाँ पर conduction system failure होने की वजह से क्या होता है कि जो इम्पल्स है वो कम हो जाती है, यानी कि मसल्स तक जो इम्पल्स है वो कम पहुँचती है, और उस कंडीशन को हम heart block कहते हैं। तो यहाँ पे तीन टर्म टर्म जो हैं उनको अलग अलग समझना चाहिए। ये सामान्य लोगों के लिए ही बेसिकली मैं बता रहा हूँ। एक टर्म होती है heart block, एक टर्म होती है हार्ट फेलियर, और एक को हम हार्ट अटैक कहते हैं। हार्ट अटैक हालांकि एक मेडिकल टर्मिनोलॉजी नहीं है, उसको हम मायोकार्डियल इंफार्क्शन ही कहते हैं, लेकिन सामान्य भाषा में हार्ट अटैक से संबंधित मायोकार्डियल इंफार्क्शन ही होता है, जिसमें कि हार्ट की मसल्स को ब्लड की सप्लाई बहुत एकदम रुक जाती है और वो मसल्स जो है वो कंप्रोमाइज्ड हो जाती है। तो यहाँ पर होता क्या है कि conduction system failure होने के कारण से आ, मतलब वो चीज़ ऐसे नोड के लेवल पे भी हो सकती है, लेकिन वहाँ से उतना समस्या नहीं आती क्योंकि नीचे के जो फाइबर्स हैं, जो बंडल ब्रांच हैं, चाहे एवी एवी नोड है, वो थोड़ा थोड़ा इम्पल्स जनरेट करते ही रहते हैं। लेकिन उसमें एक फर्स्ट डिग्री heart block की कंडीशन होती है, वहाँ पर Stokes Adams syndrome यूजुअली नहीं होता। जब बहुत अधिक conduction system failure हो जाएगा और जो हार्ट का जो बीट है वो 40 से भी नीचे डाउन आ जाएंगी, वो हम आसानी से अपनी नाड़ी को फील कर सकते हैं, जो कि नॉर्मल आदमियों में 70 से 80 होता है, जो एथलीट्स होते हैं उनमें 50 तक भी नॉर्मल होता है। लेकिन जब भी वो कभी 40 या उससे भी नीचे जाने लग जाए तो समझ लीजिए कि कहीं ना कहीं हार्ट के conduction system में समस्या है।
या दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है कि जो वेंट्रिकल है, लेफ्ट वेंट्रिकल है, जो बॉडी को ब्लड सप्लाई करता है, उसमें उसकी जो मसल्स हैं उसकी कॉन्ट्रैक्टिलिटी में प्रॉब्लम्स आ गई है, है ना। तो वो बहुत सारी कंडीशन होती है, जैसे हम उसको एरिथमिया कहते हैं, ventricular arrhythmia हो गया, और कुछ टेकीकार्डिया की कंडीशन में भी इस प्रकार की चीज़ें हो जाती हैं। तो एक वो मैकेनिज्म हो गई और दूसरा conduction system. इस ब्रेन को जो ब्लड की सप्लाई है वो कम हो जाती है और ब्रेन में एनोक्सिया यानी कि ऑक्सीजन की कमी होते ही व्यक्ति अनकॉन्शियस हो जाता है। यदि वो खड़ा हुआ है तो वो सडन नीचे गिर पड़ेगा, नीचे की साइड में गिर पड़ेगा। हालांकि ऐसा भी बहुत सारी कंडीशंस में होता है, तो मैं केवल यहाँ पे एक कंडीशन की चर्चा कर रहा हूँ। एक इसी से मिलती जुलती एक और कंडीशन होती है जिसको हम Transient ischaemic attack कहते हैं, टीआईए। और ये Transient ischaemic attack भी जो है अब ब्रेन में ब्लड सप्लाई को, ट्रांजिएंट का मतलब होता है बहुत कम समय के लिए, मतलब थोड़े से समय के लिए, लेकिन फिर वो रिगेन हो जाता है। तो उसमें भी कुछ हार्ट की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं और ब्रेन में जो है arteriosclerosis यानी कि जो आर्टरी सप्लाई करती है उनकी हार्डनिंग होने की वजह से भी ऐसा पाया जाता है। तो Stokes Adams syndrome में बेसिकली यदि ऐसा किसी व्यक्ति को होता है और उसकी पल्स देखी जाती है कि पल्स बहुत कम हो रही है, तो उसमें आगे के इन्वेस्टिगेशंस की जरूरत होती है बेसिकली। और यदि सबसे पहले ऑब्वियसली जब भी इस प्रकार की समस्या होगी तो किसी हृदय रोग विशेषज्ञ से परामर्श किया जाएगा और वो तुरंत ही ईसीजी करते हैं। और ईसीजी करने से जो है वो आ, कई बार ऐसा होता है कि जैसे Stokes Adams syndrome हुआ और होने के बाद जब तक जो है, कई बार ऐसा भी होता है कि जब तक फिजिशियन उसको अटेंड कर चुका होता है, करता है, तब तक वो कंडीशन बेसिकली रिवर्स हो जाती है, नॉर्मल हो जाती है। ऐसा आवश्यक नहीं है कि वो कंडीशन आगे बेसिकली बढ़े, कॉन्शियस रिगेन हो जाती है और नॉर्मली जो बाकी चीज़ें हैं वो भी हो जाती है। लेकिन कहीं ना कहीं उसमें heart block की कंडीशन या मायोकार्डियल की कंडीशन को चेक करना जरूरी होता है। तो ईसीजी में यदि कुछ चेंजेस नहीं आ रहे हैं तो उसके अलावा हमको ये देखना पड़ेगा कि कहीं मायोकार्डियम या हार्ट की मसल्स हैं उनमें समस्या तो नहीं है, कोई हार्ट कार्ड ब्लॉक तो नहीं है, उसमें आर्टरीज में कोई ब्लॉक हो रहा है या conduction system failure हो रहा है। तो वो दोनों चीज़ें बेसिकली ट्रॉप्टी टेस्ट, जिससे कि हम ये पता लगा सकते हैं कि उसको मायोकार्डियल इन्फेक्शन इन्फेक्शन तो नहीं हो रहा है। और इसके अलावा यदि ये नहीं होता है तो हमको 24 घंटे का जो होल्टर टेस्ट है बेसिकली, जो 24 घंटे तक लगा के रखते हैं पेशेंट्स में, वो है। और नहीं तो फिर आगे अन्य जो एडवांस टेस्ट हैं, चाहे उनमें इको, स्ट्रेस इको आदि कराना पड़ता है। तो यहाँ पे मेरा कहने का तात्पर्य ये है कि ये एक ऐसा सिंड्रोम है कि जिसको डायग्नोस किया जाना बहुत ज़रूरी होता है और इसके यदि कहीं पे कहीं conduction system में कोई समस्या उत्पन्न हो रही है लगातार conduction system में समस्याएं हैं, यानी कि उसकी बार बार उसकी जो पल्स लेवल है वो कम हो रहा है, तो उस कंडीशन में पेसमेकर लगाया जाता है। और इसकी जो इमरजेंट कंडीशन होती है, मान लिया सपोज एक पेशेंट को ये अनुभव होता है कि भाई वो उसको कॉन्शियसनेस कॉन्टिन्यूस लगभग लगभग जा रहा है, तो जैसे तुरंत उसको कार्डियोलॉजिस्ट के पास ले जाया जाएगा। तो सबसे पहले वो उसकी हार्ट की जो कॉन्ट्रैक्टिलिटी है उसको बढ़ाने का प्रयास करेंगे। वो दवाओं के माध्यम से ही होगा। कुछ ऐसी दवाएं होती है जो हार्ट की जो पंपिंग कैपेसिटी है उसको बढ़ा देती है और वो चीज़ें उसको मैनेज हो जाती है। तो वो तो मेडिसिनल ट्रीटमेंट हो गया। और फिर बाद में जो इसका डेफिनेट ट्रीटमेंट होता है उसमें ये देखना पड़ेगा कि ये यदि conduction system की प्रॉब्लम है तो वहाँ पे पेसमेकर की भी आवश्यकता पड़ सकती है, और यदि उसको आ, कुछ मायोकार्डियल से संबंधित या इस्चीमिया है तो उसके लिए बाकी टेस्ट करा के उसका ट्रीटमेंट बेसिकली किया जाता है। और इस प्रकार से ये Stokes Adams syndrome के बारे में मैंने कुछ बेसिक बातें आपको बताई। Thank you very much.